श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज 25 जून साथ ही रविवार की रात केवल दो काली मिर्च यहाँ फेंक देना, दुनिया आपके इशारों पर नाचेगी। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, आज रविवार का दिन है। ऐसे में शास्त्रों के अनुसार रविवार के दिन का काफ़ी विशेष महत्व माना जाता है। साथ ही दर्शकों, ये बताया जाता है कि रविवार के दिन कुछ विशेष कार्य करने से भगवान सूर्यदेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों, ये भी कहा जाता है कि रविवार का दिन स्वयं भगवान सूर्यदेव को समर्पित होता है। रविवार के दिन भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने का, जल अर्घ देने का काफ़ी विशेष महत्व माना गया है। ठीक इसी प्रकार दोस्तों, आज हम आप लोगों को रविवार का एक दिव्य और अचूक उपाय पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताया और बताने जा रहे हैं। श्रोताओं, ये जो उपाय है वास्तव में बड़ा ही कारगरी है। इस उपाय को करने से कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होती है, साथ ही घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है। घर में मौजूद जो नेगेटिव एनर्जी होती है वे दूर हो जाती है। तो दर्शकों, किस प्रकार से और किस तरह से इसे छोटे से दिव्य और अचूक उपाय को करना है, वे संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में इस चैनल के माध्यम से आप सभी दर्शकों को बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। साथ ही हो सके तो इस वीडियो को शेयर अवश्य कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइब करने से, एक शेयर करने से अन्य लोगों तक इस वीडियो का लाभ प्राप्त होता है। तो ऐसे में दोस्तों, वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा और साथ ही हो सके तो कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव अवश्य लिखिएगा, ताकि आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत हो सके, तमाम कार्य में आपको लाभ की प्राप्ति हो सके। ऐसे में दोस्तों, आज हम आप लोगों को काली मिर्च का उपाय बताने वाले हैं। दोस्तों, कहा जाता है जो काली मिर्च होती है इससे कई प्रकार के बड़े बड़े टोने टोटके किए जाते हैं, जिनमें सफलता शत प्रतिशत प्राप्त होती है। ऐसे में काली मिर्च से जुड़े उपाय करने से लाभ की प्राप्ति भी तुरंत होती है। तो दोस्तों, इस उपाय को भी आप लोगों को करना है। आप लोगों को आज रविवार की रात केवल दो काली मिर्च लेनी है। दो काली मिर्चों को लेकर आप लोगों को उन्हें पीस देना है किसी पत्थर से। पत्थर से पीसने के बाद में उन दोनों काली मिर्चों का जो चूरन होगा, जो चूरा होगा, उसे आप लोगों को एक कलश में, एक लोटे में पानी भरना है पीतल के में, और फिर आप लोगों को उस पीतल के लोटे में उस काली मिर्च के चूरे को डाल देना है। उसके बाद में दोस्तों, पीसी हुई काली मिर्च को आपको लोटे में डालना है और लोटे में डालने के बाद में उस लोटे को आप लोगों को अपने पूरे घर में घुमाना है, अपने घर में छींटे मारना है। घर में छींटे मारने के बाद में आपको थोड़ा सा पानी अपने घर की चौखट पर डाल देना है। उसके बाद में आपके घर से जिस दिशा में सूर्य उदय होता है उस दिशा में आप लोगों को उस लोटे के जल को अर्घ देना है आज शाम के समय। दोस्तों कहते हैं कि इस कार्य को करने से जीवन की जितनी भी आपदा होती है, तत्काल जो भी समस्या होती है जीवन की, वे दूर हो जाती है, वे नष्ट हो जाती है। ऐसे में घर की मौजूद नेगेटिव एनर्जी भी दूर हो जाती है, घर से दूर चली जाती है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो ऐसे में इस उपाय को आप अवश्य कीजिएगा, तो पूरे विश्वास के साथ कीजिएगा। विश्वास के साथ किया जाए गया जो कार्य होता है उसमें लाभ भी तुरंत मिलता है। तो दर्शकों मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद जी, नमस्कार।